Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Life Sciences and I am your educator Supriya. तो गाइज आज हम नेट के एग्ज़ाम का टॉपिक पढ़ेंगे जो नाइन्थ यूनिट है डाइवर्सिटी ऑफ लाइफ फॉर्म्स। उसमें हम एनिमल्स किंगडम के बारे में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से उसमें लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, सेगमेंट होते हैं। इससे बहुत सारे क्वेश्चंस जो है ये पूछे जाते हैं। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये बेसिक स्कूल्स में भी हम लोग पढ़ते हैं। So let's start the video.
तो सबसे पहले है लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इसमें तीन लेवल्स हम पढ़ेंगे। सबसे पहले है सेलुलर लेवल। तो सेलुलर लेवल में क्या होता है, जैसे कि ये टॉपिक एनिमल्स किंगडम का है, तो जो एनिमिलिया जो फाइलम होता है, एनिमल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं, ठीक है। वो सिंगल सेल्स नहीं के नहीं बने होते हैं, उनकी बॉडी मल्टीपल सेल्स से मिलके बनी होती है। और जितने भी सेल्स होते हैं उनमें क्या होता है, सेम पैटर्न ऑफ ऑर्गेनाइजेशन वो नहीं होता है। तो उसी का एग्जाम्पल है सेलुलर लेवल, यानी कि cells are arranged as loose cells aggregates. इनमें क्या होता है, जितने पूरे सेल्स हैं उनका सेम पैटर्न नहीं होता है ऑर्गेनाइजेशन का। एग्जाम्पल के स्पॉन्जेस, स्पॉन्जेस जो होते हैं जो कि पॉरीफेरा, अ, फाइलम से बिलोंग करते हैं, वो क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं और उनके जो सेल्स होते हैं उनका सेम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता है। नेक्स्ट है tissue level. Cell perform same function and arranged into tissues. इसमें क्या होता है कि इस टिश्यू लेवल में क्या होता है, सेल्स जो होते हैं, जितने भी बॉडी के सेल्स होते हैं वो सेम फंक्शन को परफॉर्म करते हैं, सारे सेल्स का फंक्शन सेम होता है एंड अरेंज्ड इनटू टिश्यूज, और ये क्या होते हैं, टिश्यूज में अरेंज्ड होते हैं। इसका एग्जाम्पल होगा सीलेंट्रेट्स। जो सीलेंट्रेट जो फाइलम आता है उसका ये एग्जाम्पल है टिश्यू लेवल। थर्ड है organ level. Tissues are group together to form organ. Tissues जो है वो आपस में मिलकर एक ऑर्गन का फॉर्म करते हैं। इसका एग्जाम्पल होगा प्लेटी हेलमिन्थीस। ये एग्जाम में पूछा भी जाता था कि first organ level of organisation किसमें सबसे पहले आया था, तो प्लेटी हेलमिन्थीस फाइलम में ये सबसे पहले आया था। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मेंशन है, annelids, arthropods, mollusca, echinoderms and chordates. Organ have associated to form functional system, system associated with a specific physiological function. तो जितने भी फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस के बाद आते हैं, एनिलिड्स है, आर्थ्रोपोड्स है, इन सब में क्या होता है, इनमें ही इन, इन सब में ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, यानी कि इनकी बॉडी जो है वो एक ऑर्गन सिस्टम, अ, परफॉर्म करती है, एक फंक्शनल सिस्टम को बनाती है। Organ system level of organisation, जैसे कि, अ, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, ये सारे सिस्टम्स की बात यहाँ पे बोली गई है। तो पहला जो पॉइंट है वो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, जो animal kingdom में पूछा जाता है, जो भी बेसिक क्लासिफिकेशन होते हैं उसमें ये पॉइंट कि डिफरेंट डिफरेंट फाइलम जो होते हैं उनमें कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट अब हम देखेंगे। So next is symmetry. Symmetry में, कि सिमेट्री के बेसिस में जो है फाइलम्स को डिवाइड किया गया। सबसे पहले आते हैं एसिमेट्रिकल।
Any plane that passes through the centre does not divide into two equal planes. Asymmetrical means क्या होता है कि एनिमल्स, जो भी एनिमल्स में क्या होता है, अगर हम उसको बीच से डिवाइड करेंगे, ठीक है, बीच से डिवाइड करेंगे, लेकिन वो टू इक्वल प्लेन्स में डिवाइड नहीं होगा। एग्जाम्पल जैसे स्पॉन्जेस है, एमीबा है, ठीक है, पॉलीफेरा। तो इसमें क्या होते हैं, एनिमल्स जो होते हैं उनका स्ट्रक्चर जो होता है वो थोड़ा अलग होता है, डिफरेंट होता है। तो उनको हम अगर बीच से कट करें या तो वो कभी भी टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड नहीं होंगे, क्योंकि उनके जो बॉडी का स्ट्रक्चर होता है वो इरेगुलर होता है। जैसे कि स्पॉन्जेस हो गया, एमीबा हो गया, तो ऐसे एनिमल्स होते हैं एसिमेट्रिकल। नेक्स्ट इज है radial symmetry. Radial symmetry में क्या होता है कि any plane passes through the centre axis, body divides into two identical halves. Radial symmetry में क्या होता है कि अगर हम एक एनिमल्स की बॉडी जो इस, इस सिमेट्री में बिलोंग करते हैं उनको बीच से अगर डिवाइड करें तो वो टू आइडेंटिकल हाफ्स में डिवाइड होंगे, ठीक है, आइडेंटिकल हाफ्स में टू डिवाइड होंगे। जैसे कि अब हम डायग्राम के थ्रू अभी देखेंगे। एग्जाम्पल इसमें आ जाता है सीलेंट्रेट्स हैं, टीनोफोर्स हैं और इकाइनोडर्म। जो भी एनिमल्स इससे बिलोंग करते हैं वो क्या होंगे, वो radial symmetry शो करते हैं। ये एनसीईआरटी बुक से मैंने, बुक से आप देख सकते हैं ये डायग्राम है, ये radial symmetry का डायग्राम है। अब इस, इस डायग्राम को आप देखिए, इस प्लेन को अगर हम बीच से पास, क्या कहते हैं, पास कर रहे हैं, मतलब कट करेंगे अगर इसको, तो ये टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड होगा। अगर हम इसे यहाँ से कट करेंगे, इसे यहाँ से कट करेंगे, किसी भी तरह से कट करें तो radial symmetry में क्या होते हैं, टू आइडेंटिकल हाफ्स होते हैं, ठीक है। आइडेंटिकल हाफ्स हैं कि हम इसको यहाँ से कट करें, ऐसे कट करें, चाहे जैसे भी कट करें, वो टू आइडेंटिकल हाफ्स को देते हैं। इसका एग्जाम्पल हो गया सीलेंट्रेट्स है, टीनोफोर्स है और इकाइनोडर्म्स इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। थर्ड आता है, थर्ड आता है bilateral symmetry. Body divides into two identical left and right halves. Bilateral symmetry में क्या होता है कि जब हम एनिमल्स की बॉडी को डिवाइड करेंगे तो जो राइट और लेफ्ट आइडेंटिकल होंगे, इक्वल हाफ्स होंगे, वो टू आइडेंटिकल होंगे, मतलब जितना राइट होगा उतना ही लेफ्ट होगा। जबकि radial symmetry में राइट लेफ्ट का नहीं था, उसमें बॉडी को हम किसी भी प्लेन से, वो मतलब जो भी एक्सेस है, सेंटर एक्सेस है, कहीं से भी डिवाइड कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल होगा ऑर्थोपोड्स है, मोलस्का है, एनिलिड्स है और रेस्ट, बाकी जितने भी फाइलम आ जाते हैं वो इसी से बिलोंग करते हैं। तो आप सिमेट्री देख सकते हैं कि थ्री टाइप्स की होती है। पहली होती है asymmetrical, next is radial symmetry, third one is bilateral symmetry. Asymmetrical में सिर्फ स्पॉन्जेस आते हैं जो पॉरीफेरा फाइलम से बिलोंग करते हैं। रेडियल में थ्री फाइलम्स आते हैं, सीलेंट्रेट्स, टीनोफोर्स और इकाइनोडर्म्स। तो आप मेन मेन याद रखें, अगर आप radial symmetry याद कर ले तो आपको सारे याद हो जाएंगे, क्योंकि एसिमेट्रिकल में सिर्फ स्पॉन्जेस आ रहे हैं, रेडियल में सिर्फ थ्री फाइलम्स आ रहे हैं, तो बाकी जितने भी रेस्ट फाइलम है वो किस में आएंगे, वो bilateral symmetry में आएंगे। इसका भी डायग्राम के थ्रू हम समझ लेते हैं।
ये बायलेटरल सिमेट्री का डायग्राम है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये क्रैब है, इसको बीच से किया तो इसका ये भी पार्ट हाफ मतलब आइडेंटिकल है, identical right and identical left. लेकिन अगर हम इसको इस प्लेन से डिवाइड करेंगे ना तो ये आइडेंटिकल लेफ्ट और आइडेंटिकल राइट नहीं होगा, क्योंकि आप ये देख सकते हैं ये चीज़ जो है वो ब्रॉड है, तो जब हम इसे ऐसे डिवाइड करेंगे तो ये आइडेंटिकल नहीं होगा। तो ये होता है बायलेटरल सिमेट्री, सिमेट्री का एग्जाम। अब थर्ड, थर्ड जो पॉइंट है वो आता है डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन। कौन से एनिमल्स या फाइलम डिप्लोब्लास्टिक होते हैं और कौन से ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो डिप्लोब्लास्टिक में क्या होता है कि cells are arranged in two embryonic layer. Cells जो होते हैं, बॉडी के सेल्स होते हैं, वो टू एम्ब्रियोनिक लेयर से अरेंज होती है, ठीक है। पहली एक होती है एक्टोडर्म, एक्टोडर्म जो होती है वो एक्सटर्नल लेयर होती है और एंडोडर्म जो कि इंटरनल लेयर होती है। आप डायग्राम में देख सकते हैं ये एक्टोडर्म हो गया और ये एंडोडर्म हो गया, यानी कि जो इनर लेयर हो गई, और यहाँ मिड में एक मीसोडर्म भी हो गया। तो जो एनिमल्स डिप्लोब्लास्टिक होते हैं वो होते हैं सीलेंट्रेट्स, यानी कि इनकी सेल्स जो होती है वो एक्टोडर्म और एंडोडर्म से ही दो एम्ब्रियोनिक लेयर होती है सेल्स में, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, जो तो इनको क्या कहेंगे, टू एम्ब्रियोनिक लेयर होती है एक्टोडर्म और एंडोडर्म, इसलिए इसको डिप्लोब्लास्टिक कहेंगे। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, तो जैसे मैंने बताया एंडोडर्म और एक्टोडर्म के मिड में जो लेयर होती है उसे कहते हैं mesoglea. Undifferentiated layer mesoglea is present in between the ectoderm and endoderm. तो पहला डिप्लोब्लास्टिक सीलेंट्रेट्स हो गया एग्जाम्पल। तीसरा सेकंड है triploblastic. Between ectoderm and endoderm third germ layer present mesoderm, इसीलिए इसको ट्रिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। और इसमें एग्जाम्पल में प्लेटीहेलमिन्थीस से, से कॉर्डेट्स तक जितने भी फाइलम आते हैं वो सारे ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तो इसको भी लर्न करने का बहुत ही सिंपल तरीका है कि डिप्लोब्लास्टिक तो सिर्फ सीलेंट्रेट्स होते हैं, बाकी जितने भी फाइलम है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ठीक है। तो नेट के एग्जाम में इससे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, जैसे कि फाइलम का आपको नाम दे दिया जाएगा और, और अरेंज कर दिया जाएगा कि ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, डिप्लोब्लास्टिक है, कौन सी सिमेट्रिकल है, सिमेट्री इनकी कौन सी है, सीलोम कौन सा है, ये सारी चीज़ें इसमें बोल दी जाती है।
नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगी guys. Thank you for watching my video and share और सब्सक्राइब जरूर करिए।